हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस क्लास में, जिसमें आज आपको पढ़ा रहे हैं mathematics practice set six seventeen, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के तहत मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक विद्यार्थी रात में साढ़े नौ बजे सोने के लिए गया है, यानी शाम को साढ़े नौ बजे वह सो जाता है और अगले दिन सवा चार बजे सुबह वह यानी चार पंद्रह पर जग जाता है, तो वह विद्यार्थी कितनी देर तक सोया, हमसे ये पूछा जा रहा था। कोई कैलकुलेशन नहीं है, आप बारह को यहाँ पर मिड मानेंगे, यानी ट्वेल्व को मिड मानेंगे, ट्वेल्व से पहले वह ढाई घंटा सोया है और ट्वेल्व के बाद वह सवा चार घंटे सोया। सवा चार और ढाई कितने हो जाएंगे, पौने सात घंटे, यानी सात घंटे पैंतालीस मिनट तक वह लड़का सोता रहा। छः महीने सात सप्ताह और सोलह दिन मिलाकर के कुल कितने दिन होंगे? छः महीने में दिन हो जाएंगे एक सौ अस्सी और चार सप्ताह में दिन हो जाएंगे उनचास और ये सोलह दिन हैं ही। जब इन सबका हम एडिशन करेंगे तो ये निकलेगी जा करके नौ छः पंद्रह, ये दो सौ पैंतालीस। नेक्स्ट है कि एक घड़ी का अंकित मूल्य चार सौ रुपये है, यानी उस पर जो एम आर पी है वो फोर हंड्रेड है। अंकित मूल्य पर जब उसको ट्वेंटी फाइव परसेंट की छूट पर बेचते हैं तो हमको ट्वेंटी रुपीज़ का लॉस होता है, यानी बीस रुपये की हानि होती है। तो हानि का प्रतिशत क्या है? तो हानि प्रतिशत हम तब बता पाएंगे जब हम इस घड़ी की सी पी निकाल लें, यानी ये तो M R P four hundred पड़ी और इस पर हम आपको डिडक्शन दे रहे हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट का, तो इसकी सी पी कितनी होनी चाहिए, यानी सौ रुपये की घड़ी पर हम जब पच्चीस रुपये की छूट, पच्चीस परसेंट का डिडक्शन देंगे तो सौ रुपये की छूट मिल जाएगी, यानी पच्चीस चौको सौ, सौ रुपये की टोटल आपको डिडक्शन मिल जाता है, तो वो घड़ी आपको मिल रही है तीन सौ रुपये की। तीन सौ रुपये की घड़ी आपको मिल रही है, लेकिन दुकानदार को तो बीस रुपये का लॉस हो रहा है। इसका मतलब वो सीपी कितनी रही होगी, घड़ी की सीपी रही होगी तीन सौ और ये बीस का लॉस यानी तीन सौ बीस, तीन सौ बीस रुपये पर उसे बीस रुपये के का लॉस हो रहा है। तो लॉस परसेंटेज कितना है, यानी घड़ी का सीपी है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। इस प्रकार से देखिएगा कि थ्री हंड्रेड ट्वेंटी रुपये पर हमें ट्वेंटी का लॉस हो रहा है, तो हंड्रेड पर कितने होगा, हमसे ये पूछा जा रहा है। वन अपॉन सिक्सटीन यानी six whole one upon four percent, एक बटे सिक्सटीन होता है छः से एक बटे, यानी सवा छः परसेंट का उस दुकानदार को लॉस हो रहा है। नेक्स्ट है कि बारह सौ रुपये को ए बी सी में फाइव, सेवन और थर्टीन के रेशियो में डिवाइड करना है, तो बी और सी के हिस्सों का अंतर कितना होगा। पहले हम क्या करेंगे, एक यूनिट की वैल्यू फाइंड करेंगे, इन सबका एडिशन देंगे। रेशियो का एडिशन कितना है ट्वेंटी फाइव, रेशियो का एडिशन ट्वेंटी फाइव यानी ट्वेंटी फाइव यूनिट की वैल्यू है बारह सौ, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, जब ट्वेंटी फाइव से हम बारह सौ को डिवाइड करेंगे तो पच्चीस चौक सौ, बारह चौक अड़तालीस, यानी अड़तालीस, यानी एक यूनिट की वैल्यू अड़तालीस आ रही है। और इनका डिफरेंस कितना है बी और सी का, बी और सी का, इस प्रकार से समझ लीजिएगा कि टोटल जो रेशियो का एडिशन है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव यूनिट की वैल्यू है बारह सौ रुपये, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, जब आप बारह सौ को पच्चीस से डिवाइड करेंगे तो ये सौ चार बार कट जाएंगे, बारह चौको अड़तालीस, यानी एक यूनिट की वैल्यू अड़तालीस है। और बी और सी का डिफरेंस कितना है यहाँ पर ये देखिएगा रेशियो में पाँच का है।
पाँच का नहीं छः का है। बी का रेशियो है सिक्स और सी का रेशियो है थर्टीन। तो जब थर्टीन और सेवन का हम सिक्स है, थर्टीन और सेवन का जब हम डिफरेंस निकालेंगे सिक्स आता है, तो सिक्स यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? तो सिक्स यूनिट की वैल्यू पता करने के लिए हम क्या करेंगे, फोर्टी एट में सिक्स का मल्टीप्लाई कर दिएगा, छः अट्ठे अड़तालीस और ट्वेंटी एट, यानी दो सौ अट्ठासी रुपये। तो जो उनको पैसा बांटा जाएगा, फिर पी और सी का डिफरेंस निकाला जाएगा, तो ये निकलेगा जाकर के दो सौ अट्ठासी रुपये। ये है दो सौ अट्ठासी। नेक्स्ट फाइव क्वेश्चन है कि फाइव अपॉन थर्टीन का प्रतिलोम क्या होगा? प्रतिलोम का मतलब होता है रेसिप्रोकल उल्टा, तो इसका उल्टा जो होगा जाको थर्टीन अपॉन ट्वेल्व होगा। नेक्स्ट है कि two six four eight seven में ये एट और सिक्स को आपस में बदल दें, यानी जहाँ पर सिक्स है वहाँ एट कर दें, जहाँ एट है वहाँ सिक्स कर दें, तो फिर मूल संख्या जो नई संख्या बनेगी और उस मूल संख्या में अंतर कितना हो जाएगा, नई संख्या बड़ी हो जाएगी क्योंकि छः की जगह आठ आ रही है तो नई संख्या हो रही है अट्ठाईस चार सौ सड़सठ, अट्ठाईस चार सौ सड़सठ, और मूल संख्या है वो twenty six four eight seven है। इनका हमें डिफरेंस बताना है, इनका हमको डिफरेंस बताना है। यहाँ सेवन है सॉरी, तो ये जीरो आ गया, ये एट आ गया और थर्टीन में से ये नाइन हो जाएगा और ये वन, उन्नीस सौ अस्सी रुपये का डिफरेंस हो जाएगा, उन्नीस सौ अस्सी का, यानी नई संख्या पुरानी संख्या में उन्नीस सौ अस्सी का अंतर होगा। आगे कहा जा रहा है एक आयताकार बाग है जिसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से चार मीटर अधिक है। अगर उसकी लेंथ को हम एक्स मान के चलें, विड्थ को एक्स मान के चलें, तो लेंथ हो जाएगी एक्स प्लस फोर और हाफ मतलब अर्ध परमाप हमको गिवन है इस प्रकार से। ये कोई रेक्टेंगुलर गार्डन है, अगर हम इसकी विड्थ को एक्स मानते हैं तो इसकी लेंथ है एक्स प्लस फोर। अब इसकी अर्ध परमाप का मतलब होता है एक लेंथ प्लस एक विड्थ, इनका ही केवल एडिशन कर लो तो ये अर्ध परमाप कही जाएगी, और चारों भुजाओं का एडिशन कर लोगे तो परमाप हो जाएगी। तो अर्ध परमाप कितनी आ रही है, two x plus four is equal to है थर्टी टू, थर्टी सिक्स। तो यहाँ से टू एक्स की वैल्यू निकलेगी जाके थर्टी टू, तो एक्स की वैल्यू निकल आई सिक्सटीन, यानी इसकी लेंथ है सिक्सटीन और विड्थ कितनी होनी चाहिए, चार ज़्यादा है तो बीस, तो हमसे इसकी लेंथ ही तो पूछी जा रही है, तो वो हो जाएगी जाकर के ट्वेंटी मीटर्स। देखते हैं next question eight. Next eight question है कि राजधानी एक्सप्रेस एक स्टेशन से मतलब शाम को सात बज के उनतीस मिनट पे छूटती है और गंतव्य पर वह सत्रह घंटे बयालीस मिनट के पश्चात पहुंचती है। तो वो टाइम पूछा जा रहा है कि वह गाड़ी मतलब रेलगाड़ी उस किस टाइम टाइम पर वहाँ पहुँची है। तो आप देखिएगा, अगर हम इसमें हमारे पास सत्रह घंटे बयालीस मिनट हैं, अगर इसमें बारह घंटे का ही डायरेक्ट एडिशन करें तो सुबह सात बजकर उनतीस मिनट पर वह गाड़ी वहाँ पर पहुँच जाएगी। अगर बारह का करते हैं तो सुबह सात उनतीस आ जाएगा, ये सुबह का आ गया। लेकिन अभी अब पाँच घंटे और इसमें जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा बारह उनतीस, दोपहर के बारह उनतीस। लेकिन अभी हमारे पास बयालीस मिनट बाकी है। अब इसमें जब हम बयालीस मिनट का एडिशन और कर देंगे तो ये हो जाएगा जाकर के एक ग्यारह पी एम, यानी एक बज के ग्यारह मिनट पर दोपहर को ये गाड़ी वहाँ पर पहुँचेगी। कौन सी संख्या पाँच दस दोनों से, देखो दस से वही संख्याएँ करती हैं जिनके लास्ट में जीरो हो, तो एक ही संख्या ऐसी है जो जीरो है और जिनके लास्ट में जीरो होता है वो नंबर फाइव से भी डिविजिबल होते हैं, कोई कैलकुलेशन नहीं। एक मिश्र धातु में चार चार सौ ग्राम में, मतलब मिश्र धातु है जैसे कि चार सौ ग्राम में जस्ता और तांबा four five five ratio three की रेशियो में है, यानी इनका हम एडिशन अगर करें तो ये एट हो रहा है, एट यूनिट की वैल्यू चार सौ है, तो एक यूनिट की वैल्यू आ रही है पचास, यानी एक यूनिट की वैल्यू पचास, यानी पचास का इसमें गुणा करेंगे तो ढाई सौ। जस्ता आ रहा है दो सौ पचास ग्राम और तांबा आ रहा है एक सौ पचास ग्राम, ये मिलकर के देखो चार सौ हो गए। अब वो कह रहे हैं कि ये तो ढाई सौ ही रहने दीजिएगा, देखो इसका पाँच ही है, इसको ढाई सौ रहने दीजिएगा, और हमारी एक यूनिट की वैल्यू कितनी पचास, तो चार यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दो सौ। तो सीधी सी बात है, इसमें पचास ग्राम तांबा अगर हम और मिला दें तो रेशियो हो जाएगा फाइव रेशियो फोर का। देखो लासा और मासा हमको गिवन है और एक संख्या गिवन है, रिलेशन होता है लासा इंटू मासा is equal to first number into second number, या first number into second number is equal to S C F into S C F. तो हमको सेकंड फर्स्ट नंबर गिवन है, सेकंड नंबर फाइंड करना, तो इनके मल्टीप्लाई को आप सिक्स से डिवाइड करेंगे, सिक्स से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व कट जाएंगे two time, six eight nine two या एट्टीन, यानी दूसरा नंबर एट्टीन होना चाहिए। चौबीस और बटे बहत्तर का सरलतम रूप क्या होना चाहिए, चौबीस तिया बहत्तर होती है, यानी सीधा सीधा एक बटे तीन आ गया। और थर्टीन क्वेश्चन है कि वह कौन सी संख्या है जिसका आधा उसके एक तिहाई से पैंतीस अधिक है। कहने मतलब ये है किसी संख्या के आधे और पैंतीस और तिहाई का अंतर पैंतीस है। मान लिया हमने नंबर क्या है, नंबर एक्स है, यानी x upon two minus x upon three is equal to thirty five given है। जब इनको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा हमारा x upon six is equal to thirty five. Thirty five में सिक्स का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा दो सौ दस। वह संख्या दो सौ दस है जिसके आधे और एक तिहाई का अंतर पैंतीस निकलेगा जाकर के। और फोर्टीन क्वेश्चन है, इसको जो हम सॉल्व करेंगे तो कोई आंसर नहीं मैच होता। अगर हम टू फाइव एट की जगह वन जीरो एट कर दें तो हमें आंसर इसका मिल जाएगा जो ऑप्शन गिवन है इनमें। तो देखिएगा इसको कैसे करते हैं हम। हमको गिवन है देखो सेवेंटी टू, सेवेंटी टू को लिख सकते हैं सेवेंटी टू और अंडर ये थर्टी टू, ये दोनों ही नंबर एट से कैंसिल हो रहे हैं, तो ये एट से कैंसिल करेंगे नाइन टाइम्स तो नाइन का स्क्वायर रूट हो जाएगा थ्री, और इसको एट से कैंसिल करेंगे फोर टाइम्स तो फोर का स्क्वायर रूट हो जाएगा टू, और इसका स्क्वायर रूट लेंगे यानी एक सौ इक्कीस तिया तीन सौ तिरसठ होती है, एक सौ इक्कीस का स्क्वायर रूट आ जाएगा इलेवन और अंडर रूट अंदर आप थ्री रहने दीजिएगा। इसी प्रकार से ये उनचास तिया होते हैं, फोर्टी नाइन थ्री या वन हंड्रेड फोर्टी सेवन, तो उनचास का स्क्वायर रूट होता है सेवन, ये भी हो गया under root three, under root three से अंडर रूट थ्री ये कैंसिल हो गए। सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव होता है हमारा पच्चीस तिया पचहत्तर, यानी फाइव अंडर रूट थ्री लिख सकते हैं। और ये हमने कर दिया वन जीरो एट, एक सौ आठ, एक सौ आठ का मतलब होता है छत्तीस तिया एक सौ आठ, तो इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा सिक्स अंडर रूट थ्री। अब आप देखिएगा ये सब अंडर रूट थ्री से अंडर रूट थ्री कैंसिल हो गए और थ्री से ये कैंसिल हो गए टू टाइम्स, ग्यारह पंचे पचपन और सात चकू अट्ठाईस, तो इसका जो ऑप्शन होना चाहिए वो होना चाहिए पचपन बटे अट्ठाईस, यानी डी ऑप्शन। इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन फिफ्टीन है। सेकंड जो क्लास होगा उसमें हम सिक्सटीन से क्वेश्चन करवाएंगे। इनका मल्टीप्लाई करना है, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थ्री या one hundred twenty five, one hundred twenty five आना चाहिए और आफ्टर टू डिजिट, यानी अगर हम इन सबका मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव एक ये जीरो है और आफ्टर टू डिजिट इसका लग जाएगा पॉइंट, तो ये होना चाहिए इसका ऑप्शन बी। ठीक, तो इस क्लास में हमने आपको वन से लेकर के फिफ्टीन तक क्वेश्चन इस सेट में करवाए। आशा करता हूँ आपने समझ पाए होंगे। इस क्लास में इतना ही। That's all. जय हिंद, जय भारत।